आज इस वीडियो लेक्षर में हम लोग जानेंगे बेंजाइन इंटरमेडिट क्या होता है और इसकी स्ट्रेक्शर कैसी होती है और किन किन रेक्षिन में बेंजाइन इंटरमेडिट की फॉर्मेशन होती है अगर बेंजाइन की स्ट्रेक्शर की बात करें तो इसकी स्ट्रेक्शर कुछ इस तरह से दिखाई देती है इसमें सिक्स मेंबर रिंग होती है और यहाँ पर हमारे पास एक ट्रिपल बॉंड होता है अब इस टोटल 6 pi electron का conjugation होता है और 6 pi electron के conjugation के कारण अगर इसमें n की value को 1 रखा जाए तो यह 4 n प्लस 2 pi rule को follow करता है और इसलिए हक्यल rule के according यह aromatic compound होता है अब यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि 1 pi bond में 2 electron होते हैं और टोटल इसमें 4 pi bond है यानि इसमें 8 electron होए जबकि हक्यल rule के according इसमें 6 pi electron का conjugation है तो इन मेंसे कौन सा ऐसा pi bond है जो conjugation में participate नहीं कर रहा और दूसरा question यह बनता है कि जैसे नाम से हमको पता चलता है यहाँ y n यह आ रहा है तो क्या यह triple bond है या कोई यह special type का bond है इन दोनों ही question को benzyne के इस diagram के तुरह हम explain कर सकते हैं यहाँ पर हमारे पास दो तरह के orbital दिखाए गए है एक तो red color में है दूसरा हमारे पास blue color की है अगर यह red color के orbital की बात करें यह हमारे पास 2 pi orbital है और जो benzene के सभी six carbon पर present होगा हमने किवल इन दो carbon को ही शो किया हुआ है इसी तरह अगर हम इस blue वाले orbital की बात करें यह हमारे पास aspect orbital होगा चुकि इन दोनों में repulsion होगा इसलिए यह बिल्कुल parallel नहों कर एक दूसरे से बहुत दूर हो जाएंगे और इसमें पूर ओरलेप होगी इसका मतलब यह हुआ कि इसमें यह जो blue color के कारण जो bond बनता है वो यह bond होगा अब question यह रहा क्या यह pi bond है अगर यह pi bond होता अलकाइन की तरह pi bond होता तो इसकी nature क्या होती यह sp hybridized होता और bond angle इसका 180 degree होता और किसी भी six member ring में 180 degree का angle possible ही नहीं हो सकता बहुत ज़्यादा strain डवलप हो जाता और ऐसी condition में ring survive नहीं कर पाती तो इसका मतलब तो यह हो गया यह triple bond तो है नहीं अभी फिर क्या है यह हमारे पास इन दो sp2 orbital की poor overlapping के कारण एक extra pi bond बना है यह हम इसको ऐसा कहले यह pi like bone अब बात करते हैं इसमें यह जो pi bond है अगर इसको यहां consider किया गया है तो यह carbon के सभी जो red pi orbital होंगे जो सभी carbon पे होंगे उनके साथ यह perpendicular होगा और resonance में देखा था perpendicular orbital कभी भी conjugation या resonance में participate नहीं कर सकते इसका मतलब यह है जो extra pi bond या pi like bone कहा जा रहा है यह carbon के सभी six orbital के साथ perpendicular या orthogonal होने के कारण resonance में participate नहीं कर सकता यानि कि यह localized bond हुआ अगर इस benzyne की resulting structure को consider करें तो वो कुछ इस तरह से दिखाई देगी जिसका मतलब यह है कि इसमें अंदर के 3 pi bond का conjugation होगा और इनी 3 pi bond के conjugation के कारण इसमें total 6 pi electron का conjugation होगा जिससे यह aromatic intermediate होगा अगर इस base पे benzyne के important features की बात की जाए तो number one benzyne जो होता है वो highly reactive intermediate होता है अभी highly reactive intermediate क्यों होता है क्योंकि इन दो sp2 carbon के बीच में poor overlapping होती है जिससे pi like bond बनता है number third यह जो pi like bond होता है इसके electron pair की energy भो जादा होती है जिससे इसमें repulsion होता है energy content बढ़ जाते है और इस pi bond की stability घर जाती है इसी करण से यह जो pi like bond है वो highly reactive होने के करण benzyne itself एक highly reactive intermediate बन जाता है और इसका ही जो extra pi bond या pi like जो bond है यह resonance यह conjugation में participate नहीं करता है क्योंकि यह carbon के 2p orbital के साथ orthogonal रहता है या फिर यह perpendicular रहता है अब बात करते है mechanism की जिसमें benzyne intermediate की formation होती है अब मालों हमारे पास एक benzene है जिस पर कोई group Z लगा हो है यहाँ पर Z हमारे पास living group है living group वो groups होते हैं जो reaction के दोरान reaction से leave कर जाते हैं जिनको हमने SN2 और SN1 reaction के दोरान detail में discuss किया था और यहाँ पर living group की form में different halogen के साथ साथ nitrogen, OTS तरह के भी living group हो सकते हैं reaction के दोरान इस molecule की reaction strong base के साथ करवा जाती है अब benzyne बनने के दो mechanism possible हो सकते हैं जिसे हम A और B मान रहे हैं अगर हम A mechanism की बात करें तो इस molecule में इस living group के respect में जो addition carbon होगा उसको हम beta carbon कह रहे हैं यानि यह जो strong base होगा हमेशा beta carbon से ही H को upset करेगा चुकि इसकी acidic nature ज्यादा अच्छी या ज्यादा अच्छा acidic nature का नहीं होता इसलिए benzyne बनाने के लिए हमको strong base लेने पड़ते हैं और यह strong base क्या करता है इस beta carbon से इस hydrogen को upset कर लेता है और जैसी ही यह base इस hydrogen को upset करता है यह carbon hydrogen bond के electron यहाँ shift हो जाते हैं और simultaneously इस carbon और Z की base का bond break हो जाता है जिससे finally benzyne intermediate की formation होती है इस reaction में base इस H को upset कर लेता है यानि कि इस reaction में BH as a side product बनता है और साथ में यहाँ से Z अपने इस bond के electron को लेकर leave कर जाता है यानि इस reaction में Z negative leaving group की तरह काम करता है और यह दोनों ही चीज़े जो होती है वो single step में होती है इसलिए A type के mechanism को हम concerted mechanism या concerted elimination कह सकते हैं जो की single step होता है इस step के elimination E2 reaction होती है जिसको हम detail में elimination reaction के दौरान discuss कर चुके हैं अब इसमें एक possibility और हो सकती है जिसको हम possibility B कह रहे हैं अब यह जो base है इस H को upset करता है जिससे इस reaction में यहां से इसको electron देगा और carbonane की formation होती है यानि कि इसमें पहले step में BH release हो जाता है अब यह carbonane क्या करता है यह बना हुआ carbonane इस तरह से migrate होता है या इस तरह से move होता है कि यहां से carbon Z bond break हो जाता है यहीं second step में इसमें living group Z negative निकलता है चुकि पहले वाले में single step था जबकि इसमें दो step reaction होती है पहले में यह base इस H को upset कर लेता है BH side product release हो जाता है और दूसरे step में इसमें living group release होता है और benzyne intermediate की formation होती है इस type के reaction को हम step wise elimination कहते हैं जो की E1CB elimination कहलाता है E1CB mechanism को हम elimination के दोरान detail में discuss कर चुके हैं 12th class के elimination chapter या alkaline light के chapter की आपको basic knowledge है या फिर आपने E1CB का video देखा है तो उसमें हमने discuss किया था कि E1CB reaction के दोरान जो living group होता है वो poor living group होता है जिसको इस negative charge या carbonane के तुरू by force release किया जाता है इसका मतलब यह है कि इन चारों में से जो सबसे poor living group होगा वो E1CB mechanism के थुरू release होगा और इन मेंसे जो better living group होगे वो E2 mechanism के थुरू leave होगे अगर इनकी living group की tendency की बात करें या order की बात करें तो इसमें आयोडिन सबसे best living group होता है जबकि F जो होता है वो सबसे weakest living group होता है living group को हम base के साथ correlate करें तो हमने इसी वीडियो में देखा था कि जो living group tendency या ability होती है वो inversely proportional to basic city होती है इन में से जो जितना घटिया base होगा वो उतना strong algae होगा इन दोनों तरह के mechanism में जड़ जड़ negative की form में बहार निकल रहा है इसका मतलब ये चारो हैलोजन as a negative बहार निकलेंगे ये F negative की form में बहार निकलेगा और ये i negative की form में बहार निकलेगा अगर इनकी basic city को compare करें तो F negative का size छोटा होने की कारणिये strong base होगा अगर इसकी basic city जादा है तो F negative poor algae होगा इसका मतलब ये है अगर Z की value हमने F रखनी है तो ऐसी condition में इसमें even cb mechanism होगा चुंकि बाकी ये तीनों जो होगे इनकी basic city कम होगी तोकि इनका size बढ़ा होगा इसलिए इनकी leaving tendency जो होगी वो जादा ह हो जाएगे तो इसका मतलब ये है अगर हमारे पास Z की value इसमें आई या BR या CL हुई ऐसी condition में इन में E2 mechanism follow होगा इन दोनों तरह के mechanism में हमको ये ध्यार में रखना है कि इस base ने केवल उसी hydrogen को upset कर रहा है जो leaving group के respect में बीटा position पर हो अमालनों हमारे पास कोई ऐसा compound है जिसम हाँ पर हमने कोई भी group G रख दिया अब इस G के कारण क्या होगा इस बीटा कारबन की जो H थी वो absent हो जाएगी ऐसी condition में कितना भी strong base ले लें कैसे भी condition को maintain कर लें इसमें benzyne formation possible ही नहीं पाएगी अगर इस reaction के base की बात की जाए चूंकि बीटा hydrogen की nature acidic नहीं होती इसलिए इस reaction में बहुत strong base लेने की जरूरत होती है और strong base के साथ साथ इस में बहुत ज़्यादा harsh condition यानि 300 से 500 यानि 300 डिगरी से 500 डिगरी सेंटीगरी तक temperature भी maintain करने की जरूरत होती है और benzyne intermediate इतना ज़्यादा रेक्टिव होता है sometime इस से dimer और trimer की भी formation हो जाती है benzyne को इस method के अलावा भी कई ऐसे method है जिसके तुरू synthesize किया सकता है अब हम important method को consider करते हैं जिसके तुरू हम benzyne को synthesize कर सकते हैं जैसे number one अगर मान लिजे हमारे पास कोई aniline दी गई है और उसके adjacent carbon पर कोई carboxyl कैसी रिया उसका silver salt दिया गया है और ऐसी condition में इसका die azotization किय जा रहा है इस reaction को हम previous video में अच्छे से discuss कर चुके हैं ऐसी reaction में जो NS2 group होता है वो die azotize हो जाता है और इस reaction में CO2 और nitrogen लीव करते हैं अब यह CO2 किस तरह से लीव करती है यह negative charge यहां move करता है और इस bond के electron यहां चले जाते हैं और simultaneously यहां से nitrogen लीव कर जाता है इस पूरी reaction में CO CO2 के साथ nitrogen gas leave करती हैं और finally benzyne की formation हो जाती है और इसी तरह इसके second method में मालो हमारे पास benzyne पर दो different halogen लगे हैं दोनों halogen जो हैं एक दूसरे की orthoposition में हैं और ऐसी condition में one equivalent mg लेकर इसका granard synthesis किया जाए तो इन मेंसे केवल उसी halogen का ही granard synthesis होता है जिस में living group tendency ज़ादा होती है जो कि इसमें carbon और iodine के बीच के जो bond होता है ये bond carbon और fluorine के बीच के bond से बड़ा होता है और बड़ा होने के करनी easily break हो जाता है और ऐसी reaction में mg इनके बीच में insert हो जाता है जैसे हमारे पास एक organometally compound की formation होती है इस पूरी reaction को हम granard reagent के दोरान detail में discuss कर चुके हैं अब इसमें ब क्या करता है यहां migrate करता है और यहां से एक पूर living group f negative release हो जाता है और इस reaction में finally हमारे पास benzyne की formation हो जाती है अब मानलों हमारे पास कोई benzyne है इस benzyne पर कोई living group x लगा हो है और living group जिस carbon के साथ attach है वहां पे star marking की गई है यानि कि यहां पर c14 isotope रखा गए है और जब इसकी reaction soda mite के साथ इंदा presence of strong heating करवाई जाती है तो surprisingly दो बनते हैं अब बनने वाले दोनों product के अगर ratio की बात की जाए तो दोनों product की जो मात्रा या amount होती है वह 50-50% होती है यह दोनों product जो है equal amount में बनते हैं अब दोनों में सबसे बटा difference क्या है दोनों में सबसे बटा difference यह है कि इ carbon के साथ hydrogen जुड़ा हुआ था यानि C14 वाले carbon से जुड़ा हुआ है जबकि दूसरे वाले product में अनिस्टर ग्रूप इस C14 वाले carbon के एडजेस्टिन वाले carbon पर जुड़ा हुआ है अब इसमें दो product किस तरह से बन सकते हैं इसके हम इसके mechanism को consider करते हैं इस reaction में living group जिस carbon से वो beta carbon से एक hydrogen को upset कर लेता है अब यह base क्या करता है इस beta hydrogen पे अपने electron को donate करता है जिस से इस carbon hydrogen bond के electron यहाँ पर shift जाते हैं जिस से हमारे पास एक carbonine की formation होती है रेक्शन के अगले step में अब इस carbonine के electron इस तरह से move होते हैं और इस reaction में x negative living group बहार निकल जाता है जिस से इस step में finally हमारे पास benzyne की formation हो जाती है अब रेक्शन के अगले step में ammonia के molecule इस benzyne पर attack करते हैं चुक्कि reaction के first step में sodamite से यह ns2 negative base की तरह काम करते हैं और यहां से एक edge को upset कर लेता है यानि इस reaction में ammonia as a side product की formation होती है अब बनने वाला ammonia reaction के इस step में इस benzyne पर nucleophile की तरह attack करता है reaction के इस step में benzyne पर ammonia दो तरीके से attack कर सकता है चुक्कि इसमें ammonia nucleophile है, यानि benzyne का molecule या intermediate इस reaction में, electrophile की तरह काम करता है चोंकि इस selection में benzyne molecule के ये दोनों जो carbon होते हों similar होते हैं इसलिए ammonia का molecule इस carbon पर भी attack कर सकता है और ammonia का molecule इस carbon पर भी attack कर सकता है इनको हम दो path माल लेते हैं path A के coding ammonia इस molecule पर attack करता है और जिसके current इसके pi bond के electron इधर shift हो जाते हैं और इस path A से हमारे पास इस step के intermediate की formation हो जाती है चोंकि इस step में ammonia nucleophile है और उसका N atom electron देने का काम करता है इसलिए इस donor atom पर positive charge की formation हो जाती है अब यहाँ से internal acid base reaction होती है एक H positive यहाँ से निकल कर इस carbon negative के साथ attach हो जाता है जिस से हमारे पास final product की formation हो जाती है बिलकु सिमिलर तरीके से ammonia इसमें इस तरह से अटेक करता है इस path को हम B path कह देते हैं B path में ammonia जो होता है वो इस carbon पर अटेक करता है जिस से हमारे पास इस type की intermediate की formation हो जाती है और बिलकु सिमिलर तरीके से इसमें internal acid base selection होती है जिस से हमारे पास finally B path के तरू final product की formation हो जाती है चुकि ammonia के इस carbon या फिर इस carbon पर attack करने की possibility बिलकुल सेम होती है इसलिए इसमें path A और path B दोनों equal rates से होती है और इसी current से इसमें दो तरगे product बनते हैं अब यह दो product क्यों है क्योंकि इसमें NS2 group ऐसे carbon से जुड़ा हुआ है जो C14 वाला नहीं है जबकि इसमें NS2 group C14 वाले carbon से जुड़ा हुआ है इसलिए इन दोनों product की formation 50-50% होती है अब यहां पर ध्यान रखने वाली बात यह है जो हमारे पास starter था उस पर living group के अलावा बेंजीन पर और कोई भी group लगा वनी था अब मान लो कोई हमारे पास ऐसा case हो जिसमें बेंजीन में इस living group के अलावा कोई और group लगा हुआ हो तब reaction कैसे करनी है इसके लिए group को हमने दो category में divide कर रखा है जैसा कि अभी हमने mention किया अगर बेंजीन पर किसी living group के अलावा कोई group लगा हुआ है तो उस group की दो category हो सकती है या तो वो electron donating group हो सकता है या फिर वो electron withdrawing group हो सकता है यहाँ यह ध्यान रखना है कि electron donating nature या electron withdrawing nature उसकी सिरफ inductive effect के base पर ही निकाननी है यह ऐसे case में उसका hyperconjugation और mesomeric effect कभी भी consider नहीं करना है ऐसा क्यों है क्योंकि discussion के starting में हमने देखा था यह जो extra pi bone यह जो pi like bone बनता है यह perpendicular orbital में होता है और इस current से resonance में participate नहीं कर सकता इसलिए कोई भी group हो जिसे मान लो alkyl group है तो यह में कभी भी इनका plus h consider नहीं करना है plus i ही consider करना है और बिल्कुल इसी तरह से अगर किसी group का minus m या plus m हो ऐसी category में भी उसका mesomeric effect को consider नहीं करना है केवल minus i के base पर उसकी electron withdrawing nature को check करना है अब इस mechanism के दोरान चाहिए electron donating group present हो या फिर electron withdrawing group present हो इसकी total six conditions हो सकती है जिसमें से तीन condition electron donating group के वक्त हो सकती है और तीन condition electron withdrawing group के वक्त हो सकती है इसमें होगा क्या कि इनमें जो starter होगा उसमें living group electron donating group के respect में ortho position पर हो सकता है या फिर meta में हो सकता है या फिर para पर हो सकता है और इसी तरह अगर electron withdrawing group present है इसके respect में living group उसकी ortho पे, meta पे या para पे हो सकता है अब बात करते हैं इन से reaction किस तरह से proceed होती है अब इन six condition में से कोई भी condition हम consider करें हमको एक थमरूल यह ध्यान में रखना है कि बनने वाले carbonan पर inductive effect के थुरू उसकी stability decide करनी है और कोई भी group हो उसका हमको केवल inductive effect की consider करना है चाए वो plus आई हो चाए वो minus आई हो नमबर बन अगर मान लिजे हमारे पास benzene है उस पर electron donating group और living group एक दूसरे की adjusted position यानि ortho position पर है और मान लो इसकी reaction any industry के साथ या किसी भी nucleophile के साथ करवाई जाए तो इसमें कौन सा product major बनेगा इसके लिए सबसे पहले हमको ये ध्यान में रखना है कि इस living group के respect में केवल इसी carbon पर hydrogen present है चुकि base हमेशा बीटा carbon से hydrogen को upset करता है living group जिस carbon से जोड़ा रहता है उसे हम alpha carbon कहते है और उसके adjacent carbon को हम beta carbon कहते है चुकि इसमें बीटा carbon पर केवल यहाँ पर ही hydrogen present होती है तो ये base क्या करता है इस hydrogen को upset कर लेता है और जैसे इस hydrogen को base electron देता है यहाँ से carbon hydrogen bond के electron यहाँ shift हो जाते है और इस पूरे step में ammonia as a side product की formation होती है और इसके थुरू एक carbonine की formation हो जाती है reaction के अगले step में अभी carbonine यहाँ से carbon hydrogen bond को break कर देता है और इसमें halogen as a living group की formation हो जाती है जिससे हमारे पास benzyne intermediate की formation होती है reaction के first step में बनने वाला ammonia as a side product इस step के लिए nucleophile की तरह काम करता है अभी ammonia इस benzyne के इन दोनों carbon में से किसी भी carbon पर attack कर सकता है तो ammonia के attack करने की दो possibility हो सकती है अगर ammonia इस carbon पर attack करता है तो यहाँ से electron इस carbon पर shift हो जाते है जिससे इस carbon और N के बीच में bond की formation हो जाती है और यहाँ पर negative charge यानि carbonine की formation होती है और इस path A के according हमारे पास इस type का carbonine बन जाता है इसी तरह इस में एक path B भी possible हो सकता है इस path B में ammonia इस carbon पर attack करता है जिससे इस carbon के electronिया shift हो जाते है और इस carbon और ammonia के N के बीच में नए bond की formation हो जाती है और यहाँ पर negative charge की formation होती है और इस path B से इस type के carbonine की formation होती है अब यहाँ पर सबसे पहले हमको यह decide करना है negative charge यानि carbonine पर इन दोनों group के inductive effect को consider करना है चुकि NS3 positive minus eye effect operate करता है और इस carbonine से यह NS3 positive दो single bond से separate होता है इसी तरह इस carbonine में यह NS3 positive अगें दो single bond से separated होता है यानि इन दोनों carbonine में NS3 positive का जो minus eye effect होगा वो same लग रहा होगा अब बात करते हैं electron donating group की यह plus eye effect लगाएगा चोकि इसमें यह negative charge इस electron donating group से ज़्यादा दूरी पे है तो इसमें electron donating group अपना plus eye कम operate कर पाएगा जबकि इसमें यह negative charge electron donating group के पास में है इसलिए electron donating group इसमें अपना जो plus eye effect होगा वो ज़्यादा operate कर पाएगा और इस कारण से इस carbonine की जो stability होगी वो decrease हो जाएगी यानि कि path A और B में से path A कभी भी feasible नहीं होगा path B visible होगा अब reaction के अगले step में इस intermediate के तरू internal acid base reaction होगी और यहां से एक H positive यहां shift हो जाएगा जिससे finally हमारे पास इस major compound की formation हो जाएगी अगर path A की बात करें चुकि path A B के respect में feasible path नहीं है बट इसके intermediate में भी यहां से acid base reaction होती है और internal H positive transfer हो जाता और यह जो product बनता वो इस reaction का minor product बनता यहांने कि जो path feasible होगा उसके तरू major product बनेगा और जो path feasible नहीं होगा उसके तरू minor product की formation होगी number second अब मालनों हमारे पास benzene है जिस पर electron donating group और living group एक दूसरे की meta position यहांने one और third position पर लगे होगे है और जब base के साथ reaction करवाई जाए तो यहां पर बीटा carbon पर दो तरफ hydrogen present है यहनि इस बीटा carbon पर भी hydrogen present है और यहां भी hydrogen present है तो इन दोनों hydrogen को हम distinguish करने के लिए एक को हम H A माल लेते हैं और दूसरी hydrogen को हम H B माल लेते हैं अभी base का molecule इस B hydrogen को भी एपसिक्ट कर सकता है, इस A hydrogen को भी एपसिक्ट कर सकता है, अगर माल लो ये base का molecule इस B hydrogen को एपसिक्ट करता है, तो यहां से इस type के carbonate की formation हो जाती है, और अगर base का molecule इस A hydrogen को एपसिक्ट करता है, तो यहां से इस type के carbonate की possibility होती है, अब इन दोनों में से क केवल उसी hydrogen को upset करेगा जिसकी acidic strength ज़्यादा होगी। और acid base के concept में हमने ये देखा है कि कई भी acid की strength निकाल ली हो। तो वहाँ से hydrogen को remove कर दिया जाता है और बनने वाले conjugate base यानि negative charge की stability को consider किया जाता है। चुकि इसमें negative charge electron donating group के बहुत पास में हैं जबकि इसमें negative charge electron donating group से दूर में हैं। इस कारण से इन दोनो negative charge या conjugate base में से इस conjugate base की stability जादा होगी। यह हम ऐसा कहलें कि इन दोनो hydrogen में से जो HB hydrogen होगी उसकी acidic strength HA से जादा होगी। इसी कारण से यह जो base होगा के इवल HB hydrogen को ही abstract करके final major root को follow करेगा। अब बनने वाला यह carbonate क्या करेगा। रेक्शन के अगले step में इस negative charge के migration से यहां से hydrogen को leave कर देगा। यानि hydrogen इसमें as a side product या living group बनके बाहर निकल जाएगा। अब इससे हमारे पास benzyne intermediate की formation होगी। और एक्शन के first step में जो side product ammonia बना था वो इस step के लिए अब nucleophile की तरह काम करता है। अब यह ammonia दो step में attack कर सकता है। या तो path B follow कर सकता है कि ammonia इस carbon पर attack करें जिससे इस carbon पर negative charge बने। या path A को follow कर सकता है जिसमें ammonia इस carbon पर attack करें और इस carbon पर negative charge की formation हो। अगर इसमें path A के तुरू जाएं तो यहां पर ammonia के attack से carbon nitrogen bond बन जाएगा और negative charge यहां आ जाएगा। और path B के according हमारे पास जो intermediate बनेगा उसमें यहां carbon nitrogen bond की formation होगी यहां negative charge आ जाएगा। अगर इस path A और B मेंसे कौन सा feasible path है इसके लिए इन दोनों negative charge की stability को देखना पड़ेगा। चुकि यह negative charge electron donating group के पास में हैं इसलिए electron donating group अपने plus I के थुरू इस negative charge की stability को decrease कर देगे। इसी current से इस path A और path B मेंसे path A feasible नहीं होगा जबकि path B feasible होगा। और path B में बनने वाला अभी यह intermediate internal acid based reaction करेगा। और यहां से H positive यहां चला जाएगा। जिससे finally हमारे पास इसके major product की formation हो जाएगी। और path A अगर होता तो उससे minor product की formation होती। तो इस example में हमने सबसे important बात यह देखी। अगर हमारे पास दो तरह के beta hydrogen है तो base केवल उसी beta hydrogen को accept करेगा जिसकी acidic strength जादा हो। और इस से जो negative charge बनता है वो conjugate base कहलाता है। और finally जब इसमें nucleophile attack होता है तो again इसमें negative charge की formation होती है। चाए H को remove करने के बाद negative charge बना हो या फिर nucleophile के attack करने के बाद negative charge बना हो। सभी तरह के negative charge पर हमको group के केवल inductive effect प्रपरेट करने हैं। चाए वो plus आई हो चाए वो minus आई हो। किसी भी तरीके से किसी भी group का हमें hyperconjugation और mesomeric effect consider नहीं करना है। No.3 अगर मान लिजे electron withdrawing group दिया गया हो और उसमें living group एक दूसरी की meta position पर यानि one और third position पर हो। ऐसी condition में जब base के साथ इसके reaction होती है इसमें living group के respect में दो beta carbon present होती है और दोनों पर hydrogen present होती है। तो इसलिए हम सबसे पहले क्या करते हैं इन hydrogen की marking कर लेते हैं एक को HA मान लिया और दूसरी को हम HB मान लेते हैं। अगर B hydrogen abstract होती है तो इस से इस टाप के carbonion की formation होती है और अगर A hydrogen abstract होती है तो इस से इस टाप के carbonion की formation होती है। इन दोनों carbonine में से ये carbonine ज़्यादा stable होता है, चुकि इस वक्त तमारे पास electron withdrawing group है, इसलिए इस negative charge को इस electron withdrawing group के पास में बनाना है, यहाँ पर negative charge दूर है, इसलिए electron withdrawing अपना minus i इस पर अच्छे सो operate नहीं कर पाएगा, चुकि यहाँ पर electron withdrawing group पास में है, इसलिए इस negative charge पर यह अपना minus i अच्छे सो operate कर पाएगा, इसलिए इन दोनों conjugate base या negative charge में से इसकी stability ज़्यादा होती है, इस current से इसमें ये root feasible होता है, ये root feasible नहीं होता, यह हम ऐसा कह सकते हैं कि इसमें HA जो hydrogen होती है, उसकी acidic strength HB hydrogen से ज़्यादा होती है, अब reaction के अगले step में बनने वाला carbonine electron को इस तरह से move करता है, कि यहाँ से living group जो होता है और reaction में बहार निकल जाए, और इस तरह से benzyne intermediate की formation होती है, reaction के first step में निकलने वाला ammonia side product इस step के लिए nucleophile की तरह काम करता है, अब benzyne के इन दोनों carbon को हम A और B माल लेते हैं, ammonia अगर A carbon पर attack करता है तो इसको हम path A माल लेते हैं जिससे इस step के intermediate की formation होती है, और ammonia अगर B पर attack करता है इस B carbon पर attack करने के कारण path B possible होता है और इस से इस step के carbonine की formation होती है, अब इन दोनों में से यह negative charge ज़्यादा stable होता है क्योंकि इसमें negative charge electron withdrawing group के पास में होता है, जबकि इसमें negative charge electron withdrawing group से ज़्यादा दोरी पर होता है, इसलिए electron withdrawing group अपना minus I इसके इसमें अच्छे से operate नहीं कर पाता है, यानि कि इन दोनों में से इसकी जो stability होती है वो ज़्यादा होती है, और इसी कारण से इसमें path B more feasible होता है, path A feasible नहीं होता, और path B में बनने वाले अब इस intermediate में internal acid way selection होती है, यहाँ से एक edge positive यहाँ चला जाता है, जिस से हमारे पास final product की formation हो जाती है, जो selection का final major product क्यलाता है, तो guys I hope इस video lecture में आपने यह बहुत अच्छे से समझा होगा, कि benzine intermediate क्या होता है, उसकी structure कैसी होती है, और उसकी reactions को किस तरह से proceed किया जाता है, तो video के rest part में आपके लिए four questions practice के लिए दिये जा रहे हैं, वीडियो को slow down करके या फिर pause करके इन चारो questions को solve करना है, और इनके answer को match करना है, ठीक है students, I hope आपने यह सभी questions solve करे होंगे, these are the answers, अगर इन चारो questions के regarding, या फिर वीडियो में किसी भी example के regarding, आपका कोई भी doubt है, तो आप comment section में comment करके पूछ सकते हैं, या fourth question में आपको एक चीज़ यह ध्यान में रखनी है, कि यहां पर जो यह CO2O दिया गया है, इस reaction में या ऐसी reaction में as a catalyst दिया जाता है, जो reaction को accelerate करता है, अगले video lecture में हम लोग किसी नए और interesting topic को आपस में discuss करेंगे, till then take care, bye bye.